Hello students, this is Shubham और आज हम लोग अपनी class 8th की मैथमेटिक्स का पहला चैप्टर जो है पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है रेशनल नंबर। रेशनल नंबर मैं पहले भी बता चुका हूँ कि rational number which number are in the form of p upon q where q is not zero is called rational number. तो रेशनल नंबर अगर किसी को फिर भी दिक्कत हो तो मैंने जो रेशनल नंबर की एक वीडियो बनाई थी, आप उसको एक बार ज़रूर देखें, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, तो बात करते हैं अपनी एक्सरसाइज 1.1 की। अगर आप देखेंगे तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, write the numerator of each of the following, following rational numbers. तो पहला क्वेश्चन आप देख रहे हैं तो क्या बोल रहा है, न्यूमिनेटर की बात कर रहा है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो हमारा लिखा क्या हुआ है, ट्वेल्व अपॉन में ट्वेंटी थ्री, और हमें बताना है न्यूमिनेटर कौन सा होगा। देखो बच्चे, हमेशा ध्यान रखना, कभी भी जब हम क्वेश्चंस करते हैं तो ये जो ऊपर वाला अपॉन में कोई भी फ्रैक्शन लिखा हो तो ऊपर वाला जो हमारी डिजिट होती है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं न्यूमिनेटर। इस बात का ध्यान रखेंगे, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, न्यूमिनेटर है ये हमारा न्यूमिनेटर है, ध्यान रखना इस बात को। तो अगर हम बात करें कि पहले क्वेश्चन में हमारे न्यूमिनेटर क्या हो जाएगा, तो हमारा आंसर हो जाएगा ट्वेल्व। ठीक है ना, हमारा टेल आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं सेकंड क्वेश्चन में भी आपका आंसर क्या हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन के लिए अगर आप देखेंगे तो सेकंड क्वेश्चन में भी अगर न्यूमिनेटर बताना है तो सेकंड क्वेश्चन का न्यूमिनेटर क्या हो जाएगा, सेकंड क्वेश्चन के लिए न्यूमिनेटर ये हो जाएगा। ठीक है ना, तो इस सेकंड क्वेश्चन का हमारा आंसर हो गया सिक्स। सेकंड क्वेश्चन का हमारा आंसर हो जाएगा क्या, सिक्स हो जाएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। ठीक है ना, बात करेंगे अब अगले क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, write the denominator of the following rational number. पहले क्वेश्चन में हमें न्यूमिनेटर बताना था, अब इसमें हमें डिनोमिनेटर बताना है। तो ध्यान रखिएगा, कभी भी जब हम डिनोमिनेटर की बात करते हैं तो डिनोमिनेटर हमारा क्या होता है, डिनोमिनेटर हमारा होता है सेकंड वाला, जो हमारा नीचे वाला जो नंबर होता है। ठीक है ना, तो ये हमारा डिनोमिनेटर होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये हमारा क्या होगा, डिनोमिनेटर रहेगा। ठीक है ना, तो इसके लिए हमारा डिनोमिनेटर क्या हो गया, सेवन आंसर हो जाएगा। और इस वाले सेकंड क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो सेकंड क्वेश्चन के लिए हमारा डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, आंसर हमारा फोर्टी नाइन हो जाएगा। तो आपको अगर अब मैं ब्रीफ दूं इस चीज़ का कि अगर हमने कोई भी डिजिट लिखी है जो कि फ्रैक्शन में है, यानी कि अगर मैं इसको इस तरीके से लिख दूं, जैसे मैंने एक नंबर लिया यहाँ पे कि फोर्टी टू अपॉन में सिक्सटी वन, तो फोर्टी टू जो ऊपर वाला नंबर होगा ध्यान रखिएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हमारा न्यूमरेटर हो जाएगा। और नीचे वाले जो नंबर होता है वो हमारा क्या होता है फ्रैक्शन में, वो हमारा डिनोमिनेटर हो जाएगा। ठीक है ना, तो ये आप पहले टाइप्स के क्वेश्चन को समझ गए होंगे कि हमने अभी इसमें क्या सीखा कि न्यूमिनेटर क्या होता है और हमारा डिनोमिनेटर क्या होता है।
बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड की थर्ड की हम लोग। Express one upon four as a rational number with denominator with denominator twenty. तीन क्वेश्चन यहाँ पे मैंने लिए हैं, तीनों को हम लोग सॉल्व करेंगे और देखेंगे किस तरीके से हमारे ये वाले क्वेश्चंस जो है सॉल्व होते हैं। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन क्या था कि जो हमारा वन अपॉन फोर इसने दिया है, वन अपॉन फोर में हमें डिनोमिनेटर क्या करना है, डिनोमिनेटर को ट्वेंटी बनाना है। अब हम जानते हैं कि डिनोमिनेटर हमारा है नीचे वाला, अब हम जानते हैं कि डिनोमिनेटर जो है हमारा वो कौन सा है, वो है नीचे वाला। तो अब नीचे फोर दिया हुआ है, फोर को हमें क्या बनाना है, ट्वेंटी बनाना है। तो आप देख सकते हैं फोर के टेबल में ट्वेंटी कितनी बार में होता है, तो हम देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ पे फाइव से मल्टीप्लाई कर दें तो ये डिनोमिनेटर, ध्यान रखिएगा नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है, हमें नीचे वाले को ट्वेंटी बनाना है। तो नीचे अगर फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी। लेकिन मैथ्स के रूल के अकॉर्डिंग कि अगर हम मल्टीप्लाई जिस नंबर से नीचे करेंगे उसी नंबर से हमें नीचे ऊपर भी जो है मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। तो आप ये क्या हो जाएगा, फाइव बन जा फाइव और फाइव फोर जा ट्वेंटी। तो इसका डिनोमिनेटर क्या आ गया, इसका डिनोमिनेटर आ गया, डिनोमिनेटर आ गया ट्वेंटी, आप देख सकते हो। तो इसका डिनोमिनेटर जो है, तो इसका डिनोमिनेटर क्या आ गया, तो इसका डिनोमिनेटर ट्वेंटी आ गया। तो इस तरीके से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। अब देखिए जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं, एक और अगला क्वेश्चन लेते हैं। जैसे ये हमारा वन अपॉन फोर हमको, अब नीचे हमें डिनोमिनेटर क्या करना है, छत्तीस करना है, यानी कि थर्टी सिक्स बनाना है। तो आप देख सकते हैं फोर के टेबल में हम जानते हैं कि नाइन बार में थर्टी सिक्स आता है, तो नाइन से आप नीचे भी मल्टीप्लाई कर दीजिए और नाइन से ही ऊपर भी कर दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा आपका नाइन अपॉन में थर्टी सिक्स। तो यहाँ पे आपका डिनोमिनेटर क्या आ गया, यहाँ पे आपका डिनोमिनेटर थर्टी सिक्स आ गया। इस तरीके से हम इस क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। यानी अगर यही क्वेश्चन न्यूमिनेटर में होता तो सेम चीज़ हम न्यूमिनेटर में करते, मल्टीप्लाई कर देते, जिससे ऊपर मल्टीप्लाई करते उसी से ही नीचे मल्टीप्लाई करेंगे। एक नेगेटिव वाला क्वेश्चन और लेते हैं ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना हो, ठीक है ना। फोर, अब हमें बनाना क्या है, डिनोमिनेटर को एट्टी बनाना है, वो भी माइनस का। तो आप ध्यान से देख सकते हैं, अगर आपको ट्वेंटी का टेबल आता हो तो ट्वेंटी के टेबल में अगर हम फोर्स में ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दें तो बीस चौक अस्सी यानी कि ट्वेंटी फोर जा एट्टी होता है। लेकिन हमें चाहिए नेगेटिव का, तो हम माइनस के ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे नीचे भी और माइनस के ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर भी, ध्यान रखिएगा। तो हमारा क्या आ जाएगा, माइनस का ट्वेंटी अपॉन में माइनस का एट्टी, यानी हमने माइनस के ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करी तो डिनोमिनेटर हमारा क्या आ गया, माइनस का एट्टी आ गया। तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा पहले क्वेश्चन का, हमें इसमें किससे मल्टीप्लाई करी, फाइव से मल्टीप्लाई करी। सेकंड क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि इसका हमारा आंसर क्या हो जाएगा, नाइन, इसमें हमने नाइन से मल्टीप्लाई करी थी, और इसका हमारा आंसर हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी, क्योंकि इसमें हमने माइनस के ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करके डिनोमिनेटर को जो वो कह रहा था माइनस एट्टी, थर्टी सिक्स और ट्वेंटी बनाया है। बात क्लियर कर पा रहे होंगे आप लोग कि जिस क्वेश्चन में जो बोल रहा है उसी से हमें मल्टीप्लाई करके उसको डिनोमिनेटर या न्यूमिनेटर को चेंज कर देना होता है। अब हम लोग चलेंगे अपने एक्सरसाइज 1.1 के क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। तो write the following rational number in the lowest form. Lowest form में हमें चेंज करना है। लोएस्ट फॉर्म का मतलब है कि हमें इसे काटना है, यानी कि डिवाइड करना है तब तक जब तक कि ऐसा नंबर ना आ जाए कि जो कटे ही ना। जैसे आप देख सकते हैं ये क्या लिखा हुआ है, टू अपॉन टेन लिखा हुआ है। तो मैं जानता हूँ कि टू के टेबल में टेन आता है, टू वन जा टू और टू फाइव जा टेन, यानी कि इसका आंसर हो गया वन अपॉन फाइव। अगर आप देखें तो अब तो ये कटेगा ही नहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा लोएस्ट फॉर्म यही होगी इसकी, ठीक है ना। सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं, थर्टी सिक्स अपॉन में वन एट वन एट्टी, यानी कि माइनस का थर्टी सिक्स दिया हुआ है। इसको दो तरीके से कर सकते हैं हम लोग। पहले एक तरीका समझते हैं, जैसे कि ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको मैं काटूंगा नाइन के टेबल से। मैं जानता हूँ कि नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और नाइन टू जा एटीन होता है, ठीक है, तो ये ट्वेंटी बार में चला जाएगा। अब इसको हम लोग और काट सकते हैं कि फोर वन जा फोर माइनस का वन और फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो ये क्या आ गया, माइनस का वन बाय फाइव आ गया। एक तरीका क्या होता है कि हम इसको एच सी एफ के थ्रू भी कर सकते हैं, ठीक है ना। पहले इस तरीके से समझ लेते हैं हम लोग इसको अच्छे से। फाइव है तो इसको हम लोग फाइव के टेबल से आप काट सकते हैं, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यानी थ्री अपॉन फाइव आएगा। यही लोएस्ट टर्म है। देखो थ्री अपॉन फाइव के बाद अब तो ये कटेगा नहीं, तो यही इसकी लोएस्ट टर्म हो गई, ठीक है ना। इसको देखते हैं, ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, लेंथ ही है, बड़ा नंबर दिया हुआ है इसमें, तो इसको हम लोग इवन नंबर है तो टू के टेबल से पहले डिवाइड करने की कोशिश करते हैं। टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, टू वन जा टू और टू फोर जा एट। आप इस तरीके से काट सकते हो। अभी भी इवन नंबर ही है, इसको हम लोग और काट सकते हैं। अभी देखो टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू टेन जा ट्वेंटी और टू सेवन जा फोर्टीन। हम लोग इस तरीके से इसको जो है काट सकते हैं। अब अगर आप देखेंगे तो ये जो है आगे इलेवन अपॉन में आ गया हमारा वन ज़ीरो सेवन। अब हमें देखना है क्या इलेवन और वन ज़ीरो सेवन का कोई रिलेशन है, क्या ये कट सकते हैं, कोई ऐसा टेबल है जिसमें इलेवन और वन ज़ीरो सेवन दोनों आते हों। तो आप देखेंगे कि नहीं, ऐसा कोई भी नंबर नहीं है जिसमें इलेवन और वन ज़ीरो सेवन दोनों ही आते हों। तो ये हमारी लोएस्ट टर्म हो जाएगी, ठीक है ना, ये हमारी क्या हो जाएगी, लोएस्ट टर्म हो जाएगी। इस तरीके से हम लोग इसको कर सकते हैं। या तो दूसरा तरीका है, आप एच सी एफ निकाल लीजिए। जैसे मान लीजिए ये क्वेश्चन है फिफ्टीन अपॉन में ट्वेंटी फाइव, आप इसका एच सी एफ निकाल लीजिए। एच सी एफ कैसे निकालते हैं, एच सी एफ निकालते हैं हम बड़ी संख्या को छोटी संख्या से डिवाइड करते हैं। फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, रिमाइंडर टेन बचा।
अब हम इसको यहाँ पे उतार लेंगे, यानी कि फिफ्टीन यहाँ लिखेंगे तो टेन वन जा टेन बचा फाइव। अब हम इस टेन को इधर उतार लेंगे, टेन फाइव टू जा टेन। अब ये यहाँ पे आके फाइव से पूरा पूरा डिवाइड हुआ, यानी ये हमारा एच सी एफ हो गया। तो अब इसको डायरेक्ट हम लोग क्या कर सकते हैं कि फाइव से डिवाइड कर दो, फाइव से आप डिवाइड कर दोगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, ये भी एक लोएस्ट टर्म इसकी हो गई। तो इस तरीके से हम लोग इनको लोएस्ट टर्म में जो है बदल सकते हैं, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। अब आप दोनों ही तरीके से क्वेश्चन कर सकते हैं और in case of any doubt अगर कोई क्वेश्चन ना हो, किसी में दिक्कत हो काटने में, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, उसको अगली वीडियो में मैं आपको ज़रूर सॉल्व करके दिखा दूंगा, ठीक है ना। इस बात को ध्यान रखना है आपको। तो अब लोग हम लोग बात करेंगे फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ, एक्सरसाइज 1.1 के फिल इन द ब्लैंक्स। देखो ये फिलअप्स हैं, कुछ लोग इनको पीछे से देख के भर देते हैं स्टूडेंट्स, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। हम इसके मेथड को समझेंगे किस तरीके से आएगा। यहाँ मैंने क्वेश्चन बैंक क्वेश्चन मार्क ले लिया है, यहाँ पे डैश भी दिया हो तो कोई दिक्कत नहीं है आपकी बुक में, क्योंकि डैश दे रखा था। तो इसको सॉल्व करते हैं एक बहुत ही अच्छे मेथड से। तो इसको मैं लिख देता हूँ टू अपॉन थ्री। यहाँ कुछ नहीं दिया हुआ है बच्चे, तो मैं एक्स मान लेता हूँ, आप एक्स वाई कोई भी एक वेरिएबल मान सकते हैं वहाँ पे, ठीक है ना। हम जानते हैं अब इक्वल टू में जब भी होता है तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हम लोग करते हैं, यानी इसकी मल्टीप्लाई इस साइड हो जाएगी और इसकी मल्टीप्लाई इस तरफ हो जाएगी। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा two into one thirty five और three x, two into one thirty five और थ्री एक्स इक्वल टू में आ जाएगा। अब अगर हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है तो ये मल्टीप्लाई में थ्री इधर क्या हो जाएगा, अपॉन में आ जाएगा, वन थर्टी फाइव के क्या हो जाएगा, अपॉन में आ जाएगा। इस बात को ध्यान रखना। अब हम देखेंगे थ्री से ये क्या कट रहा है, काटेंगे इसको, थ्री फोर जा ट्वेल्व, वन बचा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन होता है, यानी कि अगर हम बोले तो तीन चौक बारह, एक बचा, तीन पंजे पंद्रह, और फोर्टी फाइव इंटू टू करेंगे तो नाइन्टी आएगा। यानी यहाँ पे हमारा पहला आंसर क्या हो जाता है, नाइन्टी, यानी यहाँ पे क्या आना था, नाइन्टी आना था। इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। फाइव अपॉन में x into nine equal to ninety upon में one hundred two hundred sixteen, ठीक। तो आप देखेंगे कि फिर से वही हम लोग इसकी मल्टीप्लाई इधर करेंगे, नाइन्टी एक्स हो जाएगा, और इसकी मल्टीप्लाई इधर कर देंगे फाइव इंटू वन, इस तरीके से हम लोग लेंगे। एक्स इंटू इक्वल टू आ जाएगा five into two one six divide by ninety, तो नाइन्टी को नीचे लिख लेंगे हम लोग। अब इसको डिवाइड करेंगे, पहले नौ से काट लेते हैं, नाइन वन जा नाइन, इसको काटेंगे, नौ एकम नौ काट दिया हमने, और नौ दूनी अट्ठारह, तीन बचा, नौ चौक छत्तीस, इस तरीके से काट सकते हैं आराम से।
चौबीस बार में चला जाएगा, यानी ट्वेंटी फोर में फाइव टू जा टेन होता है और टू से काटेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेल्व बार में चला जाएगा, यानी इसका आंसर हमारा क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग इसको कर सकते हैं। ट्वेल्व आंसर आ गया हमारा इस वाले क्वेश्चन का। बचा ही हमारा थर्ड क्वेश्चन, यानी कि सेवेंटी टू अपॉन में एट्टी वन बराबर एट अपॉन में एक्स, ठीक है, एट अपॉन में एक्स, यानी कि ये हो जाएगा हमारा सेवेंटी टू एक्स बराबर eight into eighty one. X की वैल्यू निकालेंगे तो eight into eighty one divide by seventy two, आठ से काटेंगे नौ बार में चला जाएगा और नाइन नाइन जा एट्टी वन होता है, यानी यहाँ पे एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाती है, नाइन आ जाती है। इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो ये आज की जो हमारी एक्सरसाइज थी इसमें हमने कंप्लीट किया है एक्सरसाइज जो है हमारी 1.1। इससे रिलेटेड आगे की कुछ क्वेश्चन मैंने छोड़ दिए हैं जो इस एक्सरसाइज में है, वो आप लोगों को खुद कंप्लीट करने हैं। और कोई सा भी क्वेश्चन अगर आपसे ना हो तो आप उस केस में मेरे को कमेंट कर सकते हैं। आप क्वेश्चन का नंबर भी लिख के भेज देंगे तो भी मैं अगली वीडियो में उसको सॉल्व करके आपको बता दूंगा। तो एक्सरसाइज 1.1 आपकी ख़त्म होती है। अगली वीडियो में हम लोग आगे की एक्सरसाइज करेंगे, तब तक जो क्वेश्चन मैंने आपके छोड़े हैं वो आप इसमें कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ, ठीक है ना, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।